मेरे प्यारे बच्चों, बहुत सारा प्यार। मैं आपकी हिंदी अध्यापिका Dr. Baby Sharma आज आपके लिए गुड़िया घर की सैर पाठ दस लेकर आई हूँ और आज हम इस पाठ का अभ्यास करेंगे। अभ्यास पेज ऑन सिक्सटी नाइन। पहला प्रश्न है हमारा, गुनगुन की सहेली किस दिन गुड़िया घर घूमने गई थी? गुनगुन की सहेली किस दिन गुड़िया घर घूमने गई थी? इसका सही उत्तर है, गुनगुन की सहेली रविवार के दिन गुड़िया घर घूमने गई थी। दूसरा प्रश्न है, बाल दिवस किस दिन मनाया जाता है? अच्छा बच्चों, तो बाल दिवस किस दिन मनाया जाता है? चाचा नेहरू का जन्म दिवस है और पूरा देश बाल दिवस कब मनाता है? इसका सही उत्तर है बाल दिवस 14 नवंबर को मनाया जाता है। तीसरा प्रश्न है, गुनगुन को क्या देखकर मजा आया? गुनगुन को क्या देखकर मजा आया? गुनगुन का बड़ा मन था कि वो गुड़िया घर देखने जाए, तो गुनगुन, इसका सही उत्तर है गुनगुन को गुड़िया घर देखकर मजा आया। इसके आगे है, सही उत्तर के सामने सही का निशान लगाइए। गुड़िया घर के बारे में किसने बताया? गुनगुन को गुड़िया घर के बारे में किसने बताया? इसमें तीन ऑप्शन है, मम्मी ने, पापा ने या उसकी सहेली ने। तो गुनगुन को गुड़िया घर के बारे में उसकी सहेली ने बताया। इसका तीसरा ऑप्शन सही है। दूसरा है, गुनगुन कितने बजे गुड़िया घर पहुंच गई थी? लगभग नौ बजे, लगभग दस बजे, लगभग बारह बजे। तो इसका सही उत्तर है लगभग दस बजे। नीचे प्रश्न दिए गए हैं, इन प्रश्नों के उत्तर लिखिए। गुनगुन को क्या करना अच्छा लगता था? गुनगुन को क्या करना अच्छा लगता था? गुनगुन को गुड़िया के साथ बातें करना, उनके साथ खेलना और सहेलियों के साथ मिलकर उनकी शादी रचाना अच्छा लगता था। दूसरा प्रश्न है, क्या देखकर गुनगुन खुशी के मारे झूम उठती है? इसका सही उत्तर है, घर के किसी कोने या अलमारी में रखी अपनी गुड़िया को देखकर गुनगुन खुशी के मारे झूम उठती है।
Now turn your page, next page, third question. Gungun ने कौन सी रोचक बात नानी को बताई? अब गुनगुन ने नानी को अपने पत्र में क्या रोचक बात बताई थी? इसका सही उत्तर है, गुनगुन ने नानी को यह रोचक बात बताई कि गुड़िया घर में गुड़ियों के लिए एक क्लिनिक भी है, जिसमें टूटी फूटी गुड़ियों की मरम्मत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पापा ने क्या बताया? पापा ने बताया कि गुड़िया घर को के शंकर पिल्ले नामक कार्टूनिस्ट ने बनाया था और चाचा नेहरू ने इसे बनाने में उसका सहयोग किया। थर्ड क्वेश्चन है हमारे पास, सही कथन पर स्माइल का और गलत कथन पर दुख वाला फेस बनाना है। अब पहला प्रश्न है इसमें, गुनगुन को बहुत दिनों बाद नानी की याद आई, क्या ये सही है या उत्तर गुनगुन को तो रोज नानी की याद आती थी, तो यह उत्तर हमारे पास गलत है। तो इसमें हमें कौन सी पिक्चर बनानी है? ये ये वाली, गलत उत्तर वाली। दूसरा है, सभी गुड़िया भारतीय थी। हमने जब पाठ पढ़ा तो उसमें तो हमें बताया गया था कि कोई विदेशी भी गुड़िया लग रही थी, तो यह भी हमारा उत्तर गलत है, तो इसे भी हमने इस तरह का गलत वाला फेस देना है। तीसरा प्रश्न है, गुड़िया घर बनाने में चाचा नेहरू ने सहयोग किया था। ये बिल्कुल सही आंसर है, क्योंकि के शंकर पिल्ले ने गुड़िया घर बनाया था और चाचा नेहरू ने उसे बनाने में उसका पूरा सहयोग दिया था। तो इसमें हमने ये स्माइल वाला जो पिक्चर है वो बनानी है। आगे है, गुनगुन ने नानी से मिठाई मंगवाई। अब गुनगुन को तो मिठाई से ज़्यादा प्यार नहीं था, गुनगुन को किससे ज़्यादा प्यार था? उसे अपनी गुड़िया से ज़्यादा प्यार था, इसलिए गुनगुन ने तो नानी से मिठाई नहीं मंगवाई थी, गुनगुन ने तो नानी से गुड्डा और गुड़िया मंगवाई थी। तो इसमें भी हमने ये गलत निशान वाला रोने वाला फेस जो है उसे बनाना है। आगे है भाषा ज्ञान, language learning skills and grammar. सबसे पहला प्रश्न है, एक शब्द का अनेक शब्द लिखिए। सबसे पहला है गुड़िया। गुड़िया का एक गुड़िया के लिए गुड़िया लिखते हैं और बहुत सारी गुड़िया में चंद्रबिंदु लगता है तो गुड़िया। दूसरा है सहेली। सहेली का बहुवचन है सहेलियां। तीसरा है शादी, इसका बहुवचन है शादियां। आगे है छुट्टी, बहुवचन होगा छुट्टियां।
नाउ नेक्स्ट पेज हमारे पास अब नीचे दिए गए वाक्यों में आए विशेषता बताने वाले शब्दों के नीचे रेखा खींचिए। इस क्वेश्चन को करने से पहले आपको जानना होगा कि संज्ञा शब्द किसे कहते हैं। जिन शब्दों से किसी व्यक्ति, स्थान, प्राणी, गुण या भाव का पता चले, उसका बोध हो, उसे संज्ञा कहते हैं। जैसे राम राम से हमें किसी व्यक्ति का बोध होता है, हमें पता है राम रामायण के बहुत अच्छे पात्र थे। कक्षा कक्षा जैसे ही हमारे दिमाग में आता है तो हमें पूरा क्लासरूम याद आता है, उसमें सारे बच्चे याद आते हैं, पूरे समूह का पता चलता है। घोड़ा, एक घोड़े के बारे में जब हम सोचते हैं तो हमें उसकी पूरी जाति सामने आ जाती है। रसीला, इससे हमें भाव का पता चलता है। चांदी, इससे हमें द्रव्य का पता चलता है। तब विशेषता बताने के लिए हमें विशेषण का जानना ज़रूरी है। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, उन्हें विशेषण कहा जाता है। अब हमारे पास पहला प्रश्न है, गुड़िया घर एक नया संसार की तरह था। अब इसमें संज्ञा शब्द हमारे पास गुड़िया घर है, संसार है। अब इसमें किसकी विशेषता बता रही है? संसार और गुड़िया घर की विशेषता क्या है? नया। तो इसमें हमारा विशेषता कौन सी है? नया। नया के नीचे आपको अंडरलाइन करना है। आगे है गुड़िया घर में विदेशी गुड़िया भी थी। गुड़िया की विशेषता क्या है? वो कैसी गुड़िया थी? विदेशी थी। इसलिए इसमें किसकी विशेषता है? गुड़िया की है। तो अब विशेषता क्या है? विदेशी। आपको विदेशी के नीचे अंडरलाइन करना है। आगे है, डरावनी गुड़िया को देखकर गुनगुन डर गई। अब गुड़िया कैसी थी? क्या विशेषता है उसकी? डरावनी है। अब आपको डरावनी के नीचे अंडरलाइन करना है। लास्ट ऑप्शन ऑप्शन क्वेश्चन है हमारे पास। टूटी फूटी गुड़िया मुरम्मत के लिए क्लिनिक में भेजी गई। गुड़िया कैसी थी जिसे क्लिनिक में भेजा गया? टूटी फूटी। गुड़िया की क्या विशेषता बता रहा है ये वाक्य? कि गुड़िया टूटी फूटी थी। तो आपको किसके नीचे अंडरलाइन करना है? टूटी फूटी के नीचे। अब हमारे पास तीसरा क्वेश्चन यहाँ आगे है, जिसमें हमारे पास बॉक्स में कुछ शब्द दिए गए हैं। हमें वहाँ से छांट कर वो शब्द लिखने हैं। गुड़िया डैश कहानी, गुड़िया की कहानी। गुड़िया डैश सात, हम यहीं से ऑप्शन लेंगे गुड़िया के साथ। अलमारी डैश रखी, अलमारी में रखी। स्कूल डैश छुट्टी, स्कूल की क्या है? छुट्टी। तो इसका सही उत्तर क्या है? की, कॉमा बड़ी ई, स्कूल की छुट्टी। गुड़ियों डैश संसार, गुड़ियों का क्या है? संसार। तो इसका सही उत्तर है को आ का। डैश बताया, किसने बताया? पापा ने। तो क्या है सही उत्तर? ने, नौ ए, ने।
आगे हमारे पास लास्ट क्वेश्चन है, तितली के पंखों पर लिखे वर्णों से ऊ, छोटा ऊ और बड़ा ऊ की मात्रा जोड़कर शब्द बनाएं। आपके सामने एक तितली दी गई है और उसमें एक तरफ उसके छोटा ऊ दिया है, दूसरी तरफ बड़ा ऊ की मात्रा दी गई है और इन दोनों में कुछ शब्द हमारी वर्णमाला से कुछ वर्ण दिए गए हैं। आपने उन वर्णों को जोड़ करके एक पूरा शब्द बनाना है। जैसे पहले दिया है छोटा ऊ कुछ, तो हमने क में कुछ, क में छोटा ऊ जोड़ के पहले बनाया है इन्होंने कुछ, तो हमें बनाना है इसका अगला शब्द क में छोटा ऊ ल कुल, द में छोटा ऊ ख दुख। तीसरा है हमारे पास वर्ण ख, ख में छोटा ऊ श खुश, द में छोटा ऊ म दुम, प में छोटा ऊ ल पुल। ये हमारे पास छोटा ऊ वाले शब्द बने हैं जो हमारी तितली के एक पंख के ऊपर दिया गई मात्राएं हैं। और हम दूसरे पंख को देखते हैं, उसमें बड़ा ऊ की मात्रा दी गई है और इसमें हमारे पास वर्ण दिए गए हैं र, छ, स और श। तो हम इन सब वर्णों से देख देख करके इसमें मात्राएं जोड़ करके नए शब्द बनाएंगे। जैसे पहला वर्ण दिया गया है हमारे पास द में बड़ा ऊ र दूर, तो इससे हमने दूसरा शब्द बनाया है र को ऊ की मात्रा जोड़ करके और र बड़ा ऊ प रूप, श बड़ा ऊ ल शूल, स बड़ा ऊ प सूप, छ बड़ा ऊ ट छूट। एक हमारे पास सौ बचता है, सौ में बड़ा ऊ अंक ड सूंड। तो बच्चों, ये हमारे सारे के सारे प्रश्न यहाँ समाप्त होते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।